नमस्कार दोस्तों गाइस affle india इसके क्वार्टर टू के नंबर्स आ चुके हैं। कैसे रहे नंबर्स, क्वार्टर टू में किस तरह की परफॉर्मेंस रही है, सीधा लेके चलता हूँ रिजल्ट की तरफ। देखिए जो नंबर्स यहाँ दिए गए हैं दोस्तों, ये आप दिख रहा होगा आपकी स्क्रीन में, मिलियंस में है, तो थोड़ा सा हमको यहाँ ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। अब चलते हैं नंबर्स की तरफ। तो देखिए सबसे पहले क्या है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस दोस्तों कितना है, वन थाउजेंड आप कह सकते हैं यहाँ पे मिलियंस में तो 133 करोड़, जो एक साल पहले 115 करोड़ थी, एक क्वार्टर पहले 137 करोड़ रुपीस थी। यानी ईयर ऑन ईयर भी आप देखेंगे तो कोई बहुत बढ़ोतरी नहीं है। हाँ, फ्लैट टू पॉजिटिव टाइप के नंबर है दोस्तों। आप अदर इनकम देखेंगे 5 करोड़ रुपए की है, 5.4, जो एक साल पहले वही 5 करोड़ थी, एक क्वार्टर पहले सवा पाँच करोड़ थी। आप इन दोनों को जोड़ लें, टोटल इनकम जो कंपनी की निकल के आएगी दोस्तों वो है 139.2 करोड़, जो एक साल पहले 120 करोड़ थी, एक क्वार्टर पहले 142.5 करोड़ रुपीस थी, ठीक है। यानी कि 120 करोड़ से 139 करोड़ रुपीस। अब बात कर लेते हैं किस चीज़ की, खर्चों की। खर्चों ने स्थिति संभाला या बिगाड़ा है। इन्वेंट्री और डेटा कॉस्ट कितना है, 84 करोड़ का, जो एक साल पहले मात्र 72 करोड़ थी, एक क्वार्टर पहले ये 89.9, ऑलमोस्ट 90 करोड़ आप कह सकते हैं। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस देखेंगे, ये 11.5 करोड़ है, जो एक साल पहले आप यहाँ देख रहे होंगे ये एक साल पहले 11 करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले 12.5 करोड़। अब बड़ा खर्चा क्या आता है अदर एक्सपेंसेस का, ये है 16.4 करोड़, जो एक साल पहले आप देखिए यहाँ पे तो 15 करोड़ है और एक क्वार्टर पहले 17 करोड़। आप इन तमाम एक्सपेंसेस को जोड़ लें तो टोटल खर्चा, टोटल एक्सपेंस निकल के आएगी दोस्तों 114.8, ऑलमोस्ट 115 करोड़, जो एक साल पहले 100.9 करोड़ थी, 100 करोड़ ज़्यादा, और एक क्वार्टर पहले 121.5 करोड़, ठीक है। यानी खर्चों में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हुई है और यही कारण है कि जब हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखते हैं ना तो ये 24.3 करोड़ है, जो एक साल पहले 19.9 ऑलमोस्ट 20 करोड़ थी। यानी आपका इंप्रूवमेंट कितना आया है यहाँ पर 20% का आपको जंप देखने को मिल रहा है, ठीक है। कितना जंप है ईयर ऑन ईयर 20%, जिसे मैं बुरा तो बिल्कुल भी नहीं कहूँगा दोस्तों, ठीक है। और जब हम लास्ट में आते हैं और देखते हैं क्या कि total comprehensive income for the period कितनी आई है, ये आई है दोस्तों टैक्स के वाल के सबके बाद 18 करोड़ रुपए की, जो एक साल पहले 14.7 करोड़ रुपए थी, एक क्वार्टर पंद्रह दशमलव पाँच, साढ़े पंद्रह करोड़। ईपीएस जो एक दशमलव एक एक थी, एक रुपए थी, बढ़ करके one point three six rupees हो गई है। यानी कि आप देखें तो नंबर्स जो हैं वो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि कोई बहुत दुगना तिगना हो गया, लेकिन हाँ जिस प्रकार की ग्रोथ थी ईयर ऑन ईयर कंपनी में एक ग्रोथ देखने को मिल रही है 20% की on the front of net profit दोस्तों। अब देखना ही होगा बाजार इसको किस तरह लेता है। यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये श्रीकांत है, जय हिंद।